हाय एवरीवन, स्वागत है एक और नए वीडियो पर। सो दोस्तों, बहुत सारे भाई लोग का हमारे पास कमेंट आ रहा था कि हम एक एम्पलीफायर लेना चाहते हैं, बट हमारे मन में कंफ्यूजन है कि हम अपने डीजे साउंड सिस्टम के लिए या लाइव प्रोग्राम के लिए डुअल चैनल का एम्पलीफायर लें या मोनो एम्पलीफायर लें। इन दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा एम्पलीफायर ज़्यादा पावर निकाल कर देगा और कौन सा एम्पलीफायर हमारे लिए बेटर रहेगा। तो गाइस यार, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट इस दोनों एम्पलीफायर के बारे में डिटेल में जानकारी देने वाला हूं कि आप लोग को मोनो एम्पलीफायर लेना चाहिए यानी एक चैनल का एम्पलीफायर लेना चाहिए या डुअल चैनल का एम्पलीफायर लेना चाहिए, दोनों में से कौन सा बेटर रहता है और दोनों में से कौन सा एम्पलीफायर का ज़्यादा प्राइस लगेगा। तो गाइस यार, आज की इस वीडियो में सारा डिटेल और सारा स्पेसिफिकेशन आप लोग को इन दोनों एम्पलीफायर के बारे में देने वाला हूँ, जो कि आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। बहुत सारे भाई लोग का ऐसा कन्फ्यूजन होता है कि डुअल चैनल का एम्पलीफायर कम पावर निकाल कर देता है और जो मोनो एम्पलीफायर होता है वो ज़्यादा पावर निकाल कर देता है। तो गाइस यार, आज की इस वीडियो में पूरा जानकारी आप लोग को स्टेप बाय स्टेप मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं P S T J blog number one. अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि ऐसे वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, अभी तक आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, जिसका आप लोग को यूजर आईडी आप लोग को स्क्रीन पे शो हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपके भी मन में साउंड सिस्टम से रिलेटिव कोई भी सवाल है तो आप लोग डीएम करके या मैसेज करके इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। आप लोग का सवाल का आंसर अगले वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, यहाँ पर हम Ahuja का दो एम्पलीफायर लिए हैं, जो कि एक डुअल चैनल का एम्पलीफायर है और एक मोनो एम्पलीफायर है, यानी एक चैनल का एम्पलीफायर है। तो गाइस, यहाँ पर दोनों ही एम्पलीफायर के बारे में डिटेल और स्पेसिफिकेशन एक ही बार में एक ही स्क्रीन पे समझेंगे तो हमें ज़्यादा समझ में आएगा। तो गाइस, यहाँ पर हम एक मोनो एम्पलीफायर Ahuja की तरफ से लिए हैं, जो कि Ahuja का high wattage PA power amplifier है, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को SPA 2500 देखने को मिल जाएगा, जो कि ये 2500 वाटेज का Ahuja की तरफ से एक चैनल का हेवी क्वालिटी का और हेवी वाटेज का एम्पलीफायर है, जो कि बहुत सारे साउंड सिस्टम वाले भाई लोग इस टाइप के एम्पलीफायर को यूज करते हैं। और गाइस, यहाँ पर हम दूसरे तरफ जो एम्पलीफायर लिए हैं, जो कि Ahuja का डुअल चैनल का PA पावर एम्पलीफायर है, जो कि काफ़ी ये भी बेहतरीन क्वालिटी का है, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को LXA 2400 देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर ये 2400 वाटेज का है, थोड़ा यहाँ पर 100 वाटेज आप लोग को कम देखने को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर प्रैक्टिकल के लिए, एग्जाम्पल के लिए दोनों एम्पलीफायर काफ़ी बेस्ट है। अब गाइस, हम बात करेंगे दोनों एम्पलीफायर के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन और इसके फीचर के बारे में कि दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा एम्पलीफायर ज़्यादा पावर आउटपुट निकाल कर देगा और कौन सा एम्पलीफायर ज़्यादा हमारे लिए बेटर रहेगा। तो गाइस, यहाँ पर हम बात करेंगे मोनो एम्पलीफायर के पावर आउटपुट के बारे में। तो गाइस, यहाँ पर मोनो एम्पलीफायर का पावर आउटपुट आप लोग को 2500 वाटेज देखने को मिल जाएगा और इसका मैक्स पावर आप लोग को 3000 वाटेज देखने को मिल जाएगा आरएमएस में। तो गाइस यार, ये एक चैनल का एम्पलीफायर है तो एक ही चैनल पे आप लोग को ये टोटल पावर निकाल कर देगा। अब गाइस, यहाँ पर हम बात करेंगे डुअल चैनल के पावर आउटपुट के बारे में। ये एम्पलीफायर का पावर आउटपुट आप लोग को टू ओम पे बारह सौ वाटेज दोनों चैनल पे निकाल कर देगा और फोर ओम पे साढ़े आठ सौ वाटेज दोनों चैनल पे आरएमएस में निकाल कर देगा और एट ओम पे छः सौ वाटेज दोनों चैनल पे आरएमएस में निकाल कर देगा। यहीं पे गाइस हम बात करेंगे इसके ब्रिज मोड पावर आउटपुट के बारे में। तो ब्रिज मोड में एट ओम पे सत्रह सौ वाटेज निकाल कर देगा और फोर ओम पे चौबीस सौ वाटेज निकाल कर देगा। तो गाइस यहाँ पर जो डुअल चैनल एम्पलीफायर कंपनी बनाती है तो इस पे इसलिए यहाँ पर इसका पावर इस टाइप से देखने को मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप लोग फोर ओम वाला टॉप भी चलाना चाहेंगे तो चला सकते हैं, या सिंगल स्पीकर भी चलाना चाहेंगे तो चला सकते हैं, या आप लोग दो भी टॉप एक एक चैनल पे चलाना चाहते हैं तो चला सकते हैं। साथ ही इसमें ब्रिज मोड का पावर इसलिए यहाँ पर इसमें बनाया जाता है ताकि अगर आप लोग इसमें हैवी क्वालिटी का बेस यूज करना चाहते हैं तो एक ही चैनल पे आप लोग काम कर सकते हैं। यानी सिंपल सा कहने का मतलब है कि जो मोनो एम्पलीफायर का फंक्शन है वो आप लोग को ब्रिज मोड में देखने को मिल जाएगा, जो कि एक ही चैनल पे काम करेगा और इसका पावर दो भाग में बढ़ जाएगा, जो कि फोर ओम और एट ओम पे बढ़ जाएगा। लेकिन गाइस वहाँ पे जो मोनो एम्पलीफायर होता है उसके अंदर आप लोग को स्पीकर कनेक्शन के लिए टू ओम और फोर ओम का ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही इसमें आप लोग को हॉर्न कनेक्शन के लिए भी एक्स्ट्रा फीचर मिल जाता है, जो कि सत्तर वोल्ट और सौ वोल्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर दोनों में काफ़ी ज़्यादा अंतर है, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। अगर आप लोग को किसी भी प्रोग्राम में हॉर्न चलाने का ज़रूरत होता है तो आप लोग डुअल चैनल के एम्पलीफायर पे इजीली हॉर्न नहीं चला सकते हैं, आप लोग मोनो एम्पलीफायर पे हॉर्न चला सकते हैं। लेकिन गाइस यहाँ पर ये बेनिफिट है डुअल चैनल एम्पलीफायर में कि अगर आप लोग का एक चैनल कभी बंद हो जाता है, मान के चलिए कि चौबीस सौ वाटेज का एम्पलीफायर है जो कि एक एक चैनल पे बारह सौ बारह सौ वाटेज निकाल कर देगा फुल लोड पे, तो मान के चलिए कि अगर आप लोग किसी प्रोग्राम में दोनों चैनल का यूज करें तो वहाँ पे दो डिवाइड में उसका पावर बढ़ गया, यानी डुअल चैनल एम्पलीफायर के अंदर दो मशीन होता है जो कि एक चैनल और दो चैनल देखने को मिल जाता है। तो इनके सबका एक चैनल का भी बाय the way mistake के चलते खराब हो गया है या किसी उसके अंदर टेक्निकल फॉल्ट के चलते आपका एक चैनल बंद हो गया, तो वहाँ पे आपका एक चैनल वर्क करता रहेगा, यानी आपका एक टॉप इजीली चलता रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन गाइस मोनो एम्पलीफायर में क्या होता है कि उसका पच्चीस सौ वाटेज है या तीन हज़ार वाटेज उस पर लोड डालकर चला रहे हैं, उस पर हैवी से हैवी वाटेज का दो टॉप या चार टॉप आप लोग चला रहे हैं, लेकिन उसमें कोई भी फॉल्ट होगा तो वहाँ पे चारों टॉप का पावर आप लोग का बिल्कुल नहीं बैठ जाएगा। अब गाइस हम बात करेंगे दोनों एम्पलीफायर के फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में। तो गाइस यहाँ पर मोनो एम्पलीफायर का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को पचास से पंद्रह हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा। और गाइस यहाँ पर जो डुअल चैनल का एम्पलीफायर है इसका आप लोग को फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा। साथ ही गाइस दोनों एम्पलीफायर का पावर सप्लाई आप लोग को सेम देखने को मिल जाएगा, जो कि आहूजा का जितना भी एम्पलीफायर आता है टोटल आप लोग को दो सौ बीस वोल्ट से दो सौ चालीस वोल्ट पे इजीली ऑपरेट होता है, जो कि एसी करंट पे ऑपरेट होता है। तो गाइस यहाँ पर किसी किसी मोनो एम्पलीफायर को आप लोग डीसी करंट पर भी ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन ये वाला आप लोग डीसी करंट पर ऑपरेट नहीं कर सकते हैं। अब गाइस हम बात करेंगे कि दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा एम्पलीफायर हमें ज़्यादा पावर आउटपुट निकाल कर देगा और कौन सा एम्पलीफायर ज़्यादा हमें लोड ले लेगा। तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे पावर आउटपुट के बारे में। तो गाइस यहाँ पर सबसे ज़्यादा पावर आउटपुट इन दोनों एम्पलीफायर में से आप लोग को पीए वाला एम्पलीफायर निकाल कर दे देगा। पीए एम्पलीफायर में आप लोग का स्पीकर भी कटने के चांस कम होता है, लेकिन जो ये डुअल चैनल का एम्पलीफायर है इसमें आप लोग को मैचिंग सही से नहीं कीजिएगा तो आप स्पीकर बिल्कुल ही आपका कट जाएगा। तो जो नए नए डीजे साउंड सिस्टम चलाने वाले भाई लोग होते हैं उनके लिए काफ़ी बेहतर क्वालिटी करेगा, मोनो एम्पलीफायर को ले सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट परफॉर्मेंस करता है। गाइस यहाँ पर अब हम बात करेंगे कि दोनों एम्पलीफायर के अप्रोक्स प्राइस के बारे में, कि यहाँ पर प्राइस भी डिपेंड करेगा कि मोनो एम्पलीफायर का कितना प्राइस होना चाहिए और डुअल चैनल का एम्पलीफायर है उसका प्राइस कितना देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे आहूजा का जो ये पच्चीस सौ वाटेज का एम्पलीफायर है इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को पैंतालीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में आप लोग आहूजा का मोनो एम्पलीफायर ले सकते हैं। यहीं पे गाइस हम बात करेंगे डुअल चैनल का जो एल एक्स चौबीस सौ वाटेज का एम्पलीफायर है इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यार इसका प्राइस से भी आप लोग यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो मोनो एम्पलीफायर है उसका इसके मुकाबले डेढ़ा प्राइस है। तो गाइस यहाँ पर मान के चलिए तो गाइस यहाँ पर टिकाऊ के बारे में बात करेंगे तो जो मोनो एम्पलीफायर होता है काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है। आप लोग उसमें दोनों फीचर मिल जाता है। अगर आप लोग इसमें हॉर्न चलाना चाहेंगे तो हॉर्न भी चला सकते हैं या स्पीकर भी चलाना चाहेंगे तो स्पीकर भी चला सकते हैं। लेकिन गाइस आप लोग अपने हिसाब से सोच समझ लीजिएगा कि हमारे लिए कौन सा एम्पलीफायर बेटर है। लेकिन गाइस मैं अपना ओपिनियन बताऊंगा तो आपके लिए डुअल चैनल का एम्पलीफायर बेटर है, आप लोग ले सकते हैं, जो कि कम प्राइस में मिल जाएगा, जो कि आप लोग अगर चलाना बहुत थोड़ा सा भी सीख लीजिएगा तो आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। ज़्यादा पावर आउटपुट निकाल कर देगा मोनो एम्पलीफायर, और उसमें आप लोग को मिड फ्रिक्वेंसी और हाई फ्रिक्वेंसी काफ़ी इससे डुअल चैनल का एम्पलीफायर के मुकाबले सुपर क्वालिटी का मिलता है, क्योंकि वो पी ए एम्पलीफायर होता है। और जो ये होता है डुअल चैनल का एम्पलीफायर तो इसमें आप लोग को ज़्यादा बेस मिलता है। तो ज़्यादातर हमने देखा है कि जो डीजे वाले भाई लोग होते हैं लाइव प्रोग्राम में मोनो एम्पलीफायर का यूज करते हैं, लेकिन मोनो एम्पलीफायर क्या होता है कि भरोसेमंद एम्पलीफायर होता है, फेल हाली नहीं होता है। और जो डुअल चैनल का एम्पलीफायर होता है इसमें क्लिपिंग का प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलता है। थोड़ा सा भी इस पर ओवरलोड डालिएगा तो इसमें क्लिपिंग आता है, और क्लिपिंग आता है तो वहाँ पर स्पीकर बिल्कुल ही जल जाता है। तो लाइव प्रोग्राम में क्लिपिंग का प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करना पड़ता है। तो लाइव प्रोग्राम के लिए सुपर क्वालिटी का होता है मोनो एम्पलीफायर। अगर आप लोग डीजे के लिए लेना चाहते हैं तो डीजे के लिए बेस्ट होता है डुअल चैनल का एम्पलीफायर, क्योंकि इसमें ज़्यादा आप लोग को बेस मिलेगा। तो डी डीजे में आप लोग को ज़्यादा बेस ही चाहिए और लाइव प्रोग्राम में ज़्यादा मिड फ्रिक्वेंसी और हाई फ्रिक्वेंसी चाहिए, और बेस का थोड़ा भी कम रहेगा तो वहाँ पे चल जाता है। तो लाइव प्रोग्राम के लिए ज़्यादातर बेहतर होता है वहाँ पे मोनो एम्पलीफायर, और डीजे के लिए ज़्यादातर बेस्ट होता है डुअल चैनल का एम्पलीफायर। तो I hope दोस्तों कि आप लोग समझ गए होंगे कि डुअल चैनल एम्पलीफायर बेटर है या यानी एक चैनल का एम्पलीफायर बेटर है। तो I hope कि आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपके मन में अभी भी कुछ कन्फ्यूजन है तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं, आप लोग का रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों I hope कि वीडियो आप लोग को पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि ऐसे वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों अगर आपके भी मन में साउंड सिस्टम से रिलेटिव कोई भी सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम करके पूछ सकते हैं, जिसका यूजर आईडी आप लोग को स्क्रीन पर शो हो जाएगा। तो चलिए गाइस, मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।